मध्य प्रदेश के बड़वाह से तीन किलोमीटर दूर नर्मदा के उत्तर तट स्थित कल्याणी माई आश्रम में गाय के गोबर से लकड़ी बनाने की मशीन तैयार की गई है। यहाँ गाय के गोबर से ईको फ्रैंडली ईंधन के तौर पर लकड़ी तैयार होती है। इसका उद्देश्य है वायु प्रदूषण रोकना, पेड़ों की कटाई पर रोकथाम लगाना, तो वहीं लकड़ी का उपयोग यज्ञ, हवन और सामाजिक आयोजनों में किया जा सकता है। वहीं मुक्तिधामों में बड़ी मात्रा में इस लकड़ी का उपयोग होता है। लेकिन अब यहाँ अगर देखा जाए तो गोबर की जब लकड़ी बनकर तैयार हो जाती है तो करीब लोगों का ऐसा मानना है कि एक अंत्येष्टि में तीन क्विंटल से अधिक पेड़ों की लकड़ी बचाई जा सकती है। आश्रम के गादीपति कल्याणी माई ने बताया कि जिस शरीर को हम तीर्थ करते हैं, अच्छे कर्म करते हैं, वो शरीर को अंत के समय में अच्छी मुक्ति मिले, इसके लिए शुद्ध रूपी गाय माता के गोबर से लकड़ी और कंडे बनाए जा रहे हैं, जो दाह संस्कार में उपयोग होंगे। वहीं पर्यावरण भी इससे शुद्ध रहेगा और जंगल को कटने से भी बचाया जा सकेगा। इस दौरान अगर देखा जाए तो वैज्ञानिकी तौर पर पशु चिकित्सक के अलावा अन्य जो विभागीय अधिकारी हैं वह भी इसकी प्रशंसा कर रहे हैं। डॉक्टर किशन सेप्टा का कहना है गाय के गोबर से बनी लकड़ियां होली में और दाह संस्कार में सबसे ज्यादा उपयोग होंगी। वातावरण के लिए यह सबसे ज्यादा शुद्धदायी होने वाली है और इससे कोयला भी तैयार होता है, तो वहीं एक नई ऊष्मा की चीज भी पैदा हो सकती है। गोबर से बनी लकड़ी की मशीन देखने के लिए आश्रम में लोग पहुंच रहे हैं, मशीन के संबंध में जानकारी हासिल कर रहे हैं और इसे खरीदने की इच्छा भी रख रहे हैं।
कि साधन धाम मोक्ष करी द्वारा, जे पाइए परलोक सिधारा। जिस शरीर से हम इस धराधाम पर जन्म लेकर के अच्छे अच्छे कार्य करते हैं, पुण्य के यशोवर्धन कार्य करते हैं, शरीर के बिना आत्मा क्या कर सकती है और आत्मा के बिना शरीर का कोई वजूद नहीं है। तो इस शरीर को भी अंत समय मुक्ति मिले। जिस शरीर के द्वारा हम तीर्थाटन करते हैं, कोई लोगों कल्याण का कार्य करते हैं, तो इस शरीर को भी अंत में विश्राम गृह में सुंदर अवस्था में मुक्ति प्रदान हो। आजकल लकड़ी का प्रयोग बहुत ज़्यादा हो रहा है। करीब पचास कुंटल लकड़ी एक शवदाह गृह में लग जाती है। तो उन लकड़ियों का कटना बंद हो, क्योंकि पर्यावरण को बहुत नुकसान हो रहा है और हम आगे आने वाली पीढ़ी को क्या देकर जाने वाले हैं।
इसलिए लकड़ी का दुरुपयोग बंद हो और ज़्यादा से ज़्यादा गौ माता के कंडे उपले के द्वारा, लकड़ी के द्वारा हर गौशालाओं में मशीन होना चाहिए और गाय का गोबर का उपयोग अधिक से अधिक हो। हमारे जो पूर्वज जिन्होंने हमें ये दुनिया दिखाई है, प्रदान की है, हमारे लिए सुख दुख उठाया है, अंत में हम उनके शरीर का दाह संस्कार गौ माता की पवित्र जो मुक्ति प्रदान करने वाली है उस लकड़ी से ही की जाए। इसके लिए शमशानों में भी व्यवस्था होना चाहिए। हमारे नगर के, बड़वाह नगर के जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं वे बहुत ही अति उत्तम विचार के हैं। इसलिए बड़वाह नगर जो है ये तीर्थों की उपमा है इसमें। तो ये बहुत सत्प्रयास हो रहा है हमारे बड़वाह नगर वासियों के द्वारा कि अति उत्तम तरीके से मशान में इस लकड़ी का प्रयोजन अधिक से अधिक हो, जिससे कि अंत में मुक्ति मिले उस प्राणी को। अपने माता-पिता के लिए इतना कार्य जरूर करें और करना भी चाहिए। एक लकड़ी को काटने के लिए पचास वर्ष की लकड़ी काटते हैं, बड़े-बड़ी लकड़ियाँ मशान में आती है। यदि हम आज पौधारोपण करते हैं तो पचास साल के बाद हवा पानी देने को तैयार रहेगा। तो लकड़ियों का जंगल अवैध तरीके से जो काटे जा रहे हैं वो बिल्कुल उचित नहीं है। होना ये चाहिए कि फलदार वृक्ष का रोपण हो और अनेक अनेक जड़ी बूटियों का प्रचलन जो बढ़ गया है वो हमारे सनातन धर्म के लिए बहुत अच्छी बात है। इसलिए हर शासन को चाहिए कि हर गौशालाओं में व्यवस्थित तरीके से गौ भक्तों को मशीनें दी जाएं और भी सुख सुविधाएं दी जाए गौशाला में, क्योंकि गौ माता रहेगी तो राष्ट्र रहेगा और राष्ट्र रहेगा तो धर्म रहेगा।
गाय के गोबर से जो कंडे बनाए जाते हैं, आजकल एक मशीनों के द्वारा लकड़ी बनाई जाती है, उससे एक तो यह होगा पर्यावरण के लिए बहुत फ़ायदा होगा। जैसे होलिका दहन हुआ या घरों में जो उपयोग हो रहा है या शव दाह क्रिया में, तो ये मतलब पर्यावरण की दृष्टि से बहुत ही बढ़िया होगा। और दूसरी बात है कि गाय का गोबर एक अच्छा पवित्र होता है, यदि उस प्रकार से ऐसी क्रिया की जाएगी तो और पर्यावरण में पवित्रता आएगी और बहुत अच्छा होगा। जैसे मान लो कभी अपन गोबर से करेंगे तो पर्यावरण में जो लकड़ी जो कट रही है, वनों का जो दोहन हो रहा है वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि आज पर्यावरण में वन रहेंगे तो कल बिल्कुल ऑक्सीजन मिलेगी, पर्यावरण ठीक रहेगा। तो उसके दृष्टि से देखा जाए तो गाय के गोबर के जो कंडे बनाए गौशाला में या जहाँ पर भी गौशाला है तो बहुत अच्छी उपलब्धि कहलाएगी ये, और पर्यावरण में भी इसका बहुत सहयोग रहेगा।